Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ बिल्कुल Natural Hair Dye की वीडियो शेयर कर रही हूँ। इस डाई को आप घर पर ही बना सकते हैं बिल्कुल नेचुरल तरीके से। जो भी इंग्रेडिएंट यूज़ किए हैं वो सारे नेचुरल हैं, हर्बल हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ Natural Hair Dye की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। होप गाइज आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइस, इस डाई को बनाने के लिए मैंने इन चीज़ों का यूज़ किया है। ईज़िली आप लोकल मार्केट स्टोर से ये सभी चीज़ें बाय कर सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस पर। सबसे पहले मैंने नेहा हर्बल मेहंदी का यूज़ किया है। मैंने Coffee के दो पाउच यूज़ किए हैं, Aloevera जेल का यूज़ किया है। तो आप देख सकते हैं Beetroot का मैंने इसमें यूज़ किया है, Beetroot जूस का कर्ड मैंने यूज़ किया है और मैंने Amla Powder यूज़ किया है। तो गाइस, मेहंदी को भिगोकर रखने के लिए मैंने यहाँ पर लोहे की कढ़ाई का यूज़ किया है। लोहे की कढ़ाई के बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो सबसे पहले मैं Neha mehndi का यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर दो पैकेट यूज़ किए हैं। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग मेहंदी का यूज़ कीजिए जितनी आपको नीड है। बिल्कुल हर्बल मेहंदी है। ईज़िली आप टेन रुपीज़ में लोकल मार्केट स्टोर से बाई कर सकती हैं। Coffee के मैंने दो पाउच यहाँ पर यूज़ किए हैं। ब्रू की Coffee है, आप चाहे तो नेस्कैफ़े की भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर Aloevera जेल का यूज़ किया है। आप चाहे तो ग्रीन वाली Aloevera जेल का यूज़ भी कर सकते हैं। Aloevera जेल से हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा स्मूथ, सिल्की, सॉफ्ट हो जाएंगे। दो चम्मच मैंने Aloevera जेल के मेहंदी में डाले हैं। अगर आप एक पैकेट का यूज़ कर रहे हैं मेहंदी का तो आप एक चम्मच का भी यूज़ कर सकते हैं, एक चम्मच Aloevera जेल का। मैं यहाँ पर Amla Powder का यूज़ कर रही हूँ। इसे आप पंसारी की शॉप से ईज़िली बाय कर सकते हैं। बहुत ही फ़ायदे होंगे आपको इससे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम कम होगी। Dahi का मैं यूज़ कर रही हूँ, एज अ कंडीशनर भी Dahi वर्क करेगी। दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर Dahi Dahi के डाले हैं। ये सारी चीज़ें आपके बालों में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेंगी। अब मैं यहाँ पर Beetroot का यूज़ कर रही हूँ। Beetroot को अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए मैंने भिगो लिया था, उसके बाद मैंने उसका जूस निकाल लिया है। मैं यहाँ पर पानी का यूज़ नहीं कर रही हूँ। मैंने Beetroot से ही, Beetroot का जो जूस निकाला है उसी से मैंने मेहंदी को भिगोया है। मैंने यहाँ पर पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। आप देख सकते हैं कि मैंने Coffee का भी यूज़ किया है और मैंने Beetroot का भी यूज़ किया है। Beetroot से बालों में एक रेड शाइन आएगी, Coffee से बड़ा अच्छा ब्लैक सा कलर बालों में आ जाएगा। मैं नहीं चाहती कि मेरे बालों में बिल्कुल आर्टिफिशियल सा ब्लैक कलर आए कि कोई भी देख के कहे कि मैंने डाई का यूज़ किया है। जो भी मैंने चीज़ें डाली हैं इन सभी से आपके बालों में सिर्फ नेचुरल शेड आएगा। कोई भी देखकर ये नहीं कह सकता कि आपने डाई अपने बालों में लगाई है। बहुत ही सुंदर नेचुरल शेड आपके बालों में आएगा। तो इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है, कोई भी लम्स ना रहें।
अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देना और इसे कम से कम तीन से चार घंटों के लिए भिगोकर ऐसे ही रख देना। इसे ढककर रखिए। हो सके तो लोहे की कढ़ाई का ही यूज़ कीजिए। लोहे की कढ़ाई का यूज़ करने से ना बहुत ही आपको अच्छे वाले फ़ायदे देखने को मिलेंगे। तो देखिए, तीन से चार घंटों के लिए मैंने इसे अच्छी तरह से भिगो कर रख दिया है। आप चाहे तो इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। After three to four hours आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जितने भी कढ़ाई के लोहे के फ़ायदे हैं ना, वो सारे इसमें आ गए हैं। Aloevera, Dahi, Beetroot, Coffee, इन सभी चीज़ों के फ़ायदे मेहंदी में आ चुके हैं। आप देख सकते हैं ब्लैक ब्लैक कलर जो कढ़ाई का है वो भी निकल रहा है। अगर आप ये सारी चीज़ें का यूज़ करेंगे ना, आपको बहुत ही अच्छा कलर देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले तो आप बाल देख सकते हैं कि बालों की हालत कैसी हुई हुई है। वाइट बाल कितने ज़्यादा हैं। अगर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम नहीं है ना, फिर भी आप इस मेहंदी का यूज़ कर सकते हैं। ये सभी चीज़ें डालकर आपके बाल काफ़ी ज़्यादा सुंदर, स्मूथ, सिल्की हो जाएंगे। बालों में बड़ा अच्छा शेड आएगा। हमने इसमें दही का यूज़ किया है। दही के यूज़ से आपके बालों में ना बिल्कुल आपके बाल सॉफ्ट हो जाएंगे। एज अ कंडीशनर दही वर्क करती है, आपको कंडीशनर लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी इसके बाद। तो देखिए यहाँ पर वाइट हेयर की प्रॉब्लम है तो अच्छी तरह से ब्रश की हेल्प से सारे बालों पर मेहंदी सेक्शन बाय सेक्शन लगा रही हूँ। आप चाहें तो जूड़े वाली मेहंदी भी लगा सकते हैं। उससे क्या होता है ना कि पूरे बालों की जितनी भी लेंथ है सभी में मेहंदी अच्छी तरह से लग जाती है। अगर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है तो आप तब भी इस मेहंदी का यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल हर्बल और नेचुरल चीज़ों का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। किसी भी तरह का नुकसान आपके बालों में नहीं होगा। बेझिझक आप ये वाली हेयर डाई का यूज़ कर सकते हैं। ये सभी चीज़ों का को डालकर अगर आप मेहंदी लगाएंगे ना, आपके बाल इतने ज़्यादा सुंदर हो जाएंगे और बिल्कुल नेचुरल शेड आएगा। बिल्कुल आर्टिफिशियल ब्लैक कलर या बहुत ज़्यादा डार्क रेड कलर या फिर ऑरेंज शेड ये आपके बालों में नहीं आएगा, क्योंकि हमने इसमें Beetroot का भी यूज़ किया और Coffee का भी यूज़ किया है। इन सभी चीज़ों के यूज़ से आपके बालों में बिल्कुल नेचुरल शेड आएगा। मुझे अपने बालों में नेचुरल शेड ही पसंद है, ना तो मुझे बहुत ज़्यादा रेड बाल अच्छे लगते हैं और ना ही ब्लैक कलर अच्छा लगता है। ये सारी चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। Aloevera हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, बहुत फ़ायदे आपको मिलेंगे।
आप चाहें ना तो इसे मेहंदी लगाने के बाद जब अच्छी तरह से आपकी मेहंदी सूख जाती है ना, जब आपको हेयर वॉश करना होता है, जस्ट पानी से हेयर वॉश कीजिए, अच्छी तरह से सारी मेहंदी निकाल दीजिए और फिर ना आप जब आपके बाल सूख जाएंगे ऑयलिंग कीजिए, अगले दिन हेयर वॉश कीजिए। इससे आपको और भी ज़्यादा अच्छे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। जो मेहंदी का नेचुरल कलर है ना, वो बिल्कुल पक्का कलर आपके बालों में आएगा। अगर आप ज़्यादा अच्छे वाले फ़ायदे देखना चाहते हैं, अगर आपको कहीं पर जल्दी जाना है तो आप उसी टाइम भी हेयर वॉश कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने जूड़े वाली मेहंदी लगाई है ताकि सारे बालों पर, स्कैल्प पर, लेंथ पर अच्छी तरह से मेहंदी लग जाए। इस मेहंदी को आप स्कैल्प पर भी लगा सकते हैं, आपको कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं होगा। जो मैंने यहाँ पर Neha mehndi का यूज़ किया है ना, इसमें Aloevera है, इसमें हिबिकस है, इसमें ग्रीन टी ऐड है, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये सारी चीज़ें हमारे बालों को सिर्फ और सिर्फ फ़ायदा ही करेंगी, कोई भी नुकसान नहीं करेंगी। तो देखिए इस तरह से बड़े ही आसान तरीके से आप जूड़े वाली मेहंदी भी लगा सकते हैं। बहुत आसान है जूड़े वाली मेहंदी लगाना। सेक्शन बाय सेक्शन आपको लेयर लेते जाना है, ब्रश की हेल्प से मेहंदी लगाते जाना है। मेहंदी से ही जूड़ा बड़ी अच्छी तरह से कवर हो जाएगा, बिल्कुल भी आपका जूड़ा खुलेगा नहीं। तो आपको ना कम से कम दो से तीन घंटों के लिए तो मेहंदी को रखना ही है, ताकि अच्छा सा कलर बालों में आ जाए, मेहंदी अच्छी तरह से सूख जाए। ड्रायर का आप यूज़ मत कीजिए, नेचुरली अपनी मेहंदी को सूखने दें। तो देखिए मेहंदी मैंने सारे बालों में लगा दी है। तो देखिए अब मेहंदी अच्छी तरह से सूख चुकी है, बिल्कुल ड्राई हो गई है मेहंदी। और अब मुझे करना है हेयर वॉश। इसी तरह से आपकी मेहंदी सूखी हुई होनी चाहिए, तभी अच्छा कलर आएगा। तो अब मैं पानी अपने बालों में डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पर ना तो शैम्पू करना है और ना ही कंडीशनर करना है। जब मेरे बाल सूख गए हैं तो मैंने ऑयलिंग की है अपने बालों पर, मस्टर्ड ऑयल मैंने अपने बालों पर लगाया है और अगले दिन मैंने हेयर वॉश किया है। इससे आपके बालों में इतनी सुंदर शाइन आएगी, आपके बालों में इतना सुंदर नेचुरल सा कलर आएगा। जैसे कि मैंने आपको दिखाया था कि बाल इतने ज़्यादा सफ़ेद हो रखे थे और बालों में ना एक ऑरेंज ऑरेंज सी ऑरेंज ऑरेंज सा कलर आ रहा था, जिससे कि बाल बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे थे। फिर मैंने ये सभी चीज़ों का यूज़ किया तो उसके बाद आप बाल देख सकते हैं, ये दो दिन बाद की वीडियो है। आप देख सकते हैं बालों में कितनी अच्छी शाइन आई है, बालों में कलर कितना ज़्यादा अच्छा आया। आफ्टर एंड बिफोर दोनों मैंने वीडियोस आपके साथ शेयर की हैं। होप गाइज आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
और गाइज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Please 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 guys video को लाइक ज़रूर करें। आपके एक लाइक से हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तब भी आप कमेंट बॉक्स में आप मुझसे पूछ सकते हैं। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूँगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye.